हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the mom classes में। इसी के साथ हम पढ़ रहे थे राजस्थान की जो चित्रकला है, चित्रकला से रिलेटिव जो क्वेश्चन बनते हैं और टॉप हम पढ़ रहे थे 121 क्वेश्चन। इसी प्रकार दो पार्ट अब तक अपलोड किए जा चुके हैं। अगर वो वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो वीडियो ज़रूर देखें। बात करें राजस्थान की जो चित्रकला है उसके विषय में जो क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं वही क्वेश्चन इस सीरीज़ में ऐड किए गए हैं। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और आज हम पढ़ेंगे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन और ये रखा गया है पार्ट थ्री के अंदर। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और पहला क्वेश्चन रखा गया है दोस्तों, राजस्थान की फड़ चित्रकारी जो है चित्रकला की किस स्कूल से जुड़ी है। हम सब जानते हैं कि राजस्थान की जो चित्रकला है उसे मुख्य कितने स्कूलों में डिवाइड किया गया है। तो पहला हमने देखा मेवाड़, उसके बाद मारवाड़, उसके बाद हाड़ौती, उसके बाद ढूंढाड़, यानी मुख्यतः चार स्कूलों में डिवाइड किया गया है राजस्थान की जो चित्रकला है उसको। पहला दे रखा है मेवाड़, मारवाड़, मालवीय या फिर मेवाती। बात करें जो फड़ चित्रकारी है किसके बारे में बताना है दोस्तों, फड़ चित्रकारी के बारे में। तो फड़ चित्रकारी जो रिलेटिव है वो किससे संबंधित है, तो वो मेवाड़ से संबंधित है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट रहेगा दोस्तों। इसी के साथ सीताराम, बदन सिंह, नानक राम चित्रकार जो है चित्रकला की किस शैली से संबंधित थे? कौन? बदन सिंह, नानक राम और सीताराम, ये तीनों व्यक्ति किस चित्रकला से संबंधित है? किशनगढ़, जयपुर, अलवर या फिर नागौर। तो राइट आंसर की बात करिए तो option number first correct answer रहेगा, किशनगढ़ शैली से रिलेटिव थे सीताराम, बदन सिंह और नानक राम। इसी के साथ बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, राजस्थान में वह कौन सी चित्र शैली है जिसमें गणिकाओं का चित्र जो चित्रण किया गया है? तो गणिकाओं का चित्रण किस शैली के अंतर्गत किया गया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और पहला ऑप्शन दे रखा है नागौर शैली, सॉरी नागर शैली, किशनगढ़ शैली, अलवर शैली या फिर मारवाड़ शैली। गणिकाओं का जो चित्रण है दोस्तों वो किया गया है अलवर शैली के अंतर्गत, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट रहेगा। इसी प्रकार किस चित्र शैली में मतीराम रचित उन्नीसवीं शताब्दी की हिंदी साहित्य रचना रसराज कौन सी है? ये जो मतीराम की जो रचना है कौन सी? रसराज। रसराज का चित्रण हेतु विषय रूप में प्रयोग किया जाता है, यानी रसराज की जो हिंदी साहित्य की रचना है इसमें जो चित्रित किया गया चित्रण उसमें उसके जो चित्रण हेतु जो विषय रखा गया है उसके बारे में बताना है। मेवाड़ है कि वो मारवाड़ है कि मालवी है कि मेवाती है। तो राइट आंसर की बात करें तो मतीराम की जो रचना है रसराज में, उसमें मारवाड़ का विषय रखा गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन रहेगा। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। मीनाकारी की कला राजस्थान में सर्वप्रथम किसके द्वारा लाई गई? मीनाकारी की जो कला है ये राजस्थान में किसके द्वारा लाई गई? काफ़ी इंपॉर्टेंट। मान सिंह द्वितीय, मान सिंह प्रथम, उम्मेद सिंह या फिर किशन सिंह। राइट आंसर की बात करनी है यहाँ पर दोस्तों, तो बात करें तो मीनाकारी जो कला है ये किसके द्वारा लाएगी? ये लाएगी मान सिंह द्वितीय के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट रहेगा। मीनाकारी कला राजस्थान में सर्वप्रथम लाने वाला व्यक्ति कौन था? तो मान सिंह द्वितीय था। रागमाला का प्रसिद्ध चित्र, चित्रकार जो डाकू राजपुताना की किस शैली से संबंधित है? तो रागमाला का जो प्रसिद्ध चित्रकार है कौन? डाकू राजपुताना। ये किस चित्रकला शैली से संबंधित है? पहला ऑप्शन दे रखा है किशनगढ़, बूंदी, मेवाड़ या फिर बीकानेर। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा ये मेवाड़ चित्रकला शैली से संबंधित है। काफ़ी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर, और ये भी इंपॉर्टेंट। बूंदी की चित्रकला शैली में किस महाराजा के काल में चरम पर थी? यानी किस महाराजा के काल में चरम पर रही थी, रही थी ये बताना है। बूंदी की जो चित्रकला है, पहला ऑप्शन दे रखा है दोस्तों उमेद सिंह, मान सिंह, जगत सिंह और श्रीनाथ सिंह। तो पहला ऑप्शन उमेद सिंह, मान सिंह, जगत सिंह या फिर श्रीनाथ सिंह। राइट आंसर की बात करें तो उमेद सिंह के काल में बूंदी की जो चित्रकला थी वो चरम काल पर थी अपने समय में। राजस्थानी चित्रकला जिसमें पशु पक्षियों का श्रेष्ठ चित्रण हुआ है, ये काफ़ी बार पूछा गया दोस्तों। पशु और पक्षियों का जो श्रेष्ठ चित्रण है वो किस शैली में रखा गया है? वो बूंदी शैली में रखा गया है। अब बात करें कोटा शैली में, तो यहाँ पर जो कोटा शैली में राजकुमारियाँ थी उनको क्या शिकार करते हुए दिखाया गया है? राजकुमारियों को शिकार करते हुए दिखाया गया है। तो इसमें स्त्रियों को शिकार करते हुए दिखाया गया। बूंदी शैली में क्या है कि पशु पक्षियों को श्रेष्ठ चित्रण बताया है। बीकानेर में हम सब जानते हैं उस्ता कला के लिए फेमस है। और इसी प्रकार किशनगढ़ शैली की बात करें तो किशनगढ़ की बनी ठनी काफ़ी ज़्यादा फेमस रही है। इसी के साथ बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर, और शैल चित्रों के लिए प्रसिद्ध स्थल आलनिया किस जिले में स्थित है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट। आलनिया से जो शैल चित्र प्राप्त हुए हैं, ये जो आलनिया गांव है ये कहाँ पर है? और बात करते हैं आलनिया के बारे में। आलनिया है, पहला ऑप्शन दे रखा है अलवर, दूसरा भरतपुर, तीसरा है कोटा और चौथा है बूंदी। तो आलनिया दोस्तों कहाँ स्थित है? ये स्थित है कोटा के अंदर। और आलनिया से सबसे प्राचीनतम जो चित्र प्राप्त हुए हैं, आलनिया जो सभ्यता है वहाँ से जो शैल चित्र प्राप्त हुए हैं। चित्रकला की किशनगढ़ शैली में मुख्यतः किस वृक्ष को चिन्हित किया गया है? तो किशनगढ़ शैली में किस मुख्य जो वृक्ष है उसको रखा गया है? पहला ऑप्शन दे रखा है केले, अनार, संतरा या फिर सेब। तो राइट आंसर की बात करें तो किशनगढ़ से बनता है कै, तो कै से बन गया केला। क्या बन गया? केले को रखा गया है ये जो किशनगढ़ शैली में मुख्य वृक्ष। अब बात करें मेवाड़ शैली में, तो मेवाड़ शैली में हम जानते हैं कि मेवाड़ शैली के अंदर कदम्ब वृक्ष को रखा गया है मुख्य वृक्ष के रूप में। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि चावंड शैली की चित्रकला किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई? तो चावंड को कहा जाता है किसकी संकटकालीन राजधानी। दोस्तों क्या कहा जाता है? संकटकालीन राजधानी। ये भी काफी इंपॉर्टेंट। तो चावंड जो संकटकालीन राजधानी थी वो थी महाराणा प्रताप की। किन की थी? महाराणा प्रताप की। दो चीजें हमेशा याद रखना, हिस्ट्री से रिलेटिव है। एक तो बाडोली, कौन सा? बाडोली। यहाँ पर महाराणा प्रताप की छतरी बनी हुई है। कितने खंभों की छतरी है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे। इसी के साथ संकटकालीन राजधानी थी कौन? चावंड। किसकी? महाराणा प्रताप की। तो अब राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो चावंड शैली की चित्रकला किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई? तो गीत गोविंद, प्रताप, अमर सिंह, नानक सिंह। तो राइट आंसर रहेगा प्रताप। अमरचंद द्वारा चित्रित चांदनी रात की संगोष्ठी किस चित्रकला शैली का प्रमुख विषय है? तो ये याद रखना क्या होता है कि जब किशनगढ़ शैली की बात आती है तो सीधा हम क्या कर देते हैं, तो ये बड़ी ठणी वाला निहालचंद कर देते हैं। ऐसा नहीं करना दोस्तों। चांदनी रात की जो संगोष्ठी गोष्ठी है ये अमरचंद की कृति है, अमरचंद की चित्रकला शैली का प्रमुख विषय है। तो ये किससे संबंधित है? किशनगढ़, मेवाड़, जयपुर या फिर कोटा। तो राइट आंसर रहेगा किशनगढ़। किशनगढ़ शैली से संबंधित है चांदनी रात की संगोष्ठी और किसका विषय है? तो अमरचंद का विषय है। यानी चांदनी रात में गोष्ठी या फिर संगोष्ठी करने वाली जो स्त्रियां होती है वो हमेशा अमर रहती है, तो अमरचंद की कृति है। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मुम्मल किस चित्रकला शैली का प्रमुख विषय है? मुम्मल हम जानते हैं, मुम्मल की जो प्रेम कथाएं हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध रही है। और ये जो मुम्मल थी ये कई बार पूछा गया है कहाँ की राजकुमारी थी, तो ये लोद्रवा जैसलमेर की राजकुमारी थी। इसी प्रकार मुम्मल किस चित्रकला शैली का प्रमुख विषय है? तो जैसलमेर, बाड़मेर, नागौर या फिर जालोर। राइट आंसर की बात करिए तो ये जो लोद्रवा पड़ता है ये कहाँ पड़ता है? ये जैसलमेर में पड़ता है। तो मूमल लोकगीत भी है। कौन से गीत है? लोकगीत भी है मूमल, और ये जैसलमेर बाड़मेर के आसपास के क्षेत्रों में गाए जाते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये गीत। इसी प्रकार राइट आंसर रहेगा जैसलमेर। अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी रहेगा। आदमकद पोर्ट्रेट किस शैली की विशेषता है? आदमकद की बात करें तो ये जो विशेषता है ये किससे संबंधित है? जयपुर, जोधपुर, अलवर या फिर बूंदी। तो ये राइट आंसर रहेगा यहाँ पर दोस्तों।
राइट आंसर रहेगा कौन सा? जयपुर। जयपुर की मुख्य विशेषता है आदमकद चित्र, और ये किसके शासनकाल में चरम सीमा पर रही थी, ये भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं महाराणा जगत सिंह के बारे में। महाराणा जगत सिंह का काल किस चित्रकला शैली का श्रवण काल माना जाता है? काफी इंपॉर्टेंट ये भी रहेगा। पहला ऑप्शन दे रखा है यहाँ पर किशनगढ़ शैली, मारवाड़ शैली, कोटा शैली या फिर मेवाड़ शैली। महाराणा जगत सिंह, अब पूछा जाए कि ये किसकी श्रवण काल रहा था, तो राइट आंसर रहेगा मेवाड़ शैली। अब बात करते हैं मेवाड़ शैली में चित्रकला का जो विकास है वो किस किसके शासन काल में प्रारंभ हुआ, तो महाराणा कुंभा के काल में। किसके काल में? महाराणा कुंभा के काल में चित्रकला का विकास शुरू हुआ। अब श्रवण काल की बात करें तो वो रहा महाराणा जगत सिंह के काल में। महाराणा जगत सिंह के काल में स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है महाराणा कुंभा को, और चित्रकला की शुरुआत किसके शासन काल में हुई, तो महाराणा कुंभा को शासनकाल में। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं, पिछवाइयाँ जो चित्रकला है वह कहाँ के लिए प्रसिद्ध है? पिछवाइयाँ चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। पिछवाइयाँ जो है ये श्रीनाथ जी, कृष्ण भगवान की जो श्रीनाथ जी की जो मूर्ति है, और ये मूर्ति है कहाँ पर? ये है नाथ द्वारा के अंदर। तो नाथ द्वारा में भगवान श्री कृष्ण की जो मूर्ति है उसके तरफ चारों तरफ जो पर्दे लगे होते हैं उसमें कृष्ण की बाल लीलाओं को चित्र के माध्यम से उकेरा जाता है और वही कहलाती है पिछवाइयाँ। और ये कहाँ के प्रसिद्ध है? सूरत खाना, जयपुर, जैसलमेर या फिर Nathdwara. Right answer Nathdwara, option number D correct रहेगा। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट, चितेरो री ओबेरी किससे संबंधित है? चितेरो री ओवेरी, और इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? चितेरो री ओवेरी को कहा जाता है तस्वीरारो कारखानों। क्या कहा जाता है? तस्वीरारो कारखानों, काफी इंपॉर्टेंट। और आनंद कुमार स्वामी इनों इनके द्वारा 1916 में राजस्थान की चित्रकला का वैज्ञानिक दृष्टि से अध्ययन किया गया। पुस्तक की बात करें तो इनकी जो मुख्य पुस्तक है वो राजपूत, राजपूत कौन सी है? राजपूत पेंटिंग्स है। पहला ऑप्शन दे रखा है जगत सिंह प्रथम, जगत सिंह द्वितीय या फिर अमर सिंह। तो चावंड शैली का श्रवण काल माना जाता है अमर सिंह प्रथम को, जो कि महाराणा प्रताप के पुत्र थे। इसी प्रकार पूछा जाए कि चितेरोरी ओवेरी किससे संबंधित है, तो पहला ऑप्शन दे रखा है यहाँ पर क्या, आनंद कुमार स्वामी, इनके विषय में बात की। इसी प्रकार नेक्स्ट ऑप्शन दे रखा है दोस्तों जगत सिंह प्रथम, और जगत सिंह प्रथम का जो जो व्यक्ति है ये चितेरोरी ओवेरी से संबंधित है। और जगत सिंह प्रथम को माना जाता है मेवाड़ चित्रकला का स्वर्णकाल। इसी प्रकार शेखावाटी क्षेत्र के किस प्रकार के चित्रों के लिए प्रसिद्ध है? शेखावाटी क्षेत्र में चित्र पर, अंकित पर, चोखा पर या फिर भीति पर। तो हम सब जानते हैं कि शेखावाटी का जो चित्रण है वो भीति चित्र पर आधारित है। तो right answer option number four रहेगा। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं, शेखावाटी क्षेत्र की कला संपदा के रंग संरक्षण हेतु 28 जून 2016 सॉरी 2006 को, काफ़ी इंपॉर्टेंट, 28 जून 2006 को राजकीय संग्रहालय की स्थापना की गई। तो राजकीय संग्रहालय की किसके, शेखावाटी क्षेत्र की जो कला संपदा है इसके रंग संरक्षण हेतु 28 जून 2006 को राजकीय संग्रहालय की स्थापना की गई। और ये कहाँ पर की गई? पहला ऑप्शन दे रखा है जयपुर, सीकर, सिरोही या फिर राजसमंद। हम सब जानते हैं कि जो शेखावाटी है वो इसमें तीन जिले सम्मिलित है। कौन कौन से? एक तो है चूरू, एक है सीकर और एक है झुंझुनू। तो इनमें से ही एक ऑप्शन होगा। तो दोस्तों आप सब समझ गए होंगे कौन सा ऑप्शन रहेगा, सीकर रहेगा। 28 जून 2006 को राज्य शेखावाटी क्षेत्र की कला संपदा के संरक्षण हेतु राजकीय संग्रहालय की स्थापना की गई। नर मोहम्मद कौन है? अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि नर मोहम्मद राजपूताने के किस राज्य का प्रमुख चित्रकार था? काफ़ी इंपॉर्टेंट और कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगर बिलीव नहीं होता है तो आप ओल्ड पेपर देख सकते हैं। तो नर मोहम्मद राजपूताने को किस राज्य का प्रमुख चित्रकार माना गया है? पहला ऑप्शन दे रखा है कोटा, बूंदी, अलवर या फिर भरतपुर। तो राइट आंसर रहेगा Kota, option number first correct रहेगा। नर मोहम्मद राजपूताने कोटा के जो प्रमुख चित्रकारों में से एक है। इसी प्रकार आज का सेशन यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो की अगर आपको करनी है पीडीएफ प्राप्त तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल के लिंक दिए हुए हैं, वहीं से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी के साथ ये जो वीडियो है ये आप ज़रूर देखें। राज्य पशु जो चिंकारा है इसके बारे में हमने पूरी डिटेल के साथ विस्तृत अध्ययन किया है। वीडियो को अगर लाइक अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करना और ये वीडियो आप ज़रूर देखना। और ये ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो राजस्थान में होने वाले हैं उनके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। Thank you, have a nice day, wish you all the best.